तो इक्कीस मार्च तक शाम पांच बजे तक सारी जानकारी देनी होगी SBI को। सुप्रीम कोर्ट की ओर से फटकार लगाते हुए SBI को कहा गया है चुनावी बॉन्ड पर SBI को सुप्रीम कोर्ट का यह बड़ा आदेश। सुप्रीम कोर्ट ने SBI को फटकार लगाया था और पूछा था कि क्या वजह है कि पूरी डिटेल जारी नहीं की गई, क्या वजह है कि चुनावी बॉन्ड का जो नंबर है, बॉन्ड संख्या, यूनिक नंबर, वो जारी नहीं किया गया। और अब एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट की ओर से कहा गया है SBI को कि एक और मौका दिया गया है और कहा है कि इक्कीस मार्च को शाम पांच बजे तक सारी डिटेल्स, सारी जानकारी को जानकारी रिवील करें, जारी करें। चुनावी बॉन्ड पर SBI को सुप्रीम कोर्ट की ओर से ये आदेश अब दिया गया है। सीधा विक्रांत का रुख करेंगे। विक्रांत, एक और मोहलत के तौर पर देखा जाए इसे SBI को?
देखिए, मोहलत से ज्यादा SBI को एक तरह से क्लैरिटी अब सुप्रीम कोर्ट ने दे दी है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने आज की सुनवाई के दौरान ये साफ कहा कि इस तरीके के क्लैरिफिकेशन की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए थी और SBI को जब हमने ये आदेश दिया था कि उसे तमाम डिटेल्स देनी है, सारी डिटेल देनी है बॉन्ड से संबंधित, तो फिर उसने ये डिटेल अपने पास क्यों छिपाई, क्यों उसने रखी अपने पास, ये डिटेल्स भी सार्वजनिक की जानी चाहिए थी।
हम्म हम्म
अब कोर्ट ने SBI के चेयरमैन को निर्देश दिया है कि गुरुवार यानी इक्कीस मार्च की शाम को पांच बजे तक वो सारी जानकारी चुनाव आयोग के साथ साझा करेंगे और इस बाबत एक हलफनामा भी सुप्रीम कोर्ट में दाखिल करेंगे कि उन्होंने सारी जानकारी दे दी है। मतलब जो बॉन्ड जारी किए गए थे उनके सीरियल नंबर के साथ आपको जानकारी देनी होगी और वो जानकारी चुनाव आयोग को भी अपनी वेबसाइट पर अपलोड करनी होगी।
हाँ।
ये भी निर्देश सुप्रीम कोर्ट ने, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने ये अपने आदेश में बोला है। कोर्ट ने साफ ये कहा कि हमने इस मामले में पूरी साफ तरीके से आदेश में लिखा था कि आपके पास जो भी जानकारी है वो तमाम जानकारी आप दे दें। उसके बाद SBI ये नहीं कह सकता कि हमें इसकी जानकारी नहीं थी, उस बात की जानकारी नहीं थी।
हम्म
हालांकि कोर्ट में सरकार की तरफ से और SBI की तरफ से भी ये कहा गया कि इस डाटा को लोग अलग अलग तरीके से सोशल मीडिया पर चला रहे हैं, देख रहे हैं, उस पर बातें बनाई जा रही हैं, राजनीतिक तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, एन जी ओ जो है वो डाटा के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। लेकिन कोर्ट ने कहा कि हम सिर्फ इतना चाहते थे कि जानकारी लोगों के सामने आए। अब सोशल मीडिया पर क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, एक मजबूत संस्थान है हम, और इस तरीके की सोशल मीडिया की खबरों से असर नहीं पड़ना चाहिए, हमें मजबूत होकर रहना चाहिए। तो एक तरह से अब इस मामले का यह समझा जाना चाहिए कि यह पटाक्षेप हो गया है।
हम्म हम्म
सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के मुताबिक अब SBI को यूनिक नंबर के साथ सारी जानकारी चुनाव आयोग के साथ साझा करनी होगी और चुनाव आयोग वो सारी जानकारी यूनिक नंबर के साथ बॉन्ड के अपनी वेबसाइट पर डालेगा, सार्वजनिक किया जाएगा।
जी, लेकिन विक्रांत, ये तो तब है जब कोर्ट की ओर से SBI को पहले ही कह दिया गया था कि अगर सही से एक्शन नहीं लिया तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का हम आप पर केस भी चला सकते हैं, और उसके बावजूद अगर इस तरह से SBI की ओर से एक्शन लिया गया है तो जाहिर है कि कोर्ट की नाराजगी बिल्कुल जायज है।
देखिए, कोर्ट में क्योंकि कंटेम्प्ट पिटीशन फाइल हो गई थी, उसके बाद कोर्ट ने साफ ये कहा था पिछली सुनवाई पर कि हम अभी कंटेम्प्ट पर नोटिस नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हम एक और मौका SBI को दे रहे हैं कि वो सारी जानकारियां साझा कर देगा।
हम्म हम्म
उसके बाद जो डेडलाइन दी थी उसमें SBI ने अपनी तरफ से डाटा दे दिया, लेकिन जो यूनिक नंबर होता है बॉन्ड का वो नहीं बताया, जिस पर आज कोर्ट ने काफी नाराजगी जताई। और पिछली सुनवाई पर जो शुक्रवार को सुनवाई हुई थी उस दिन चूंकि SBI के वकील कोर्ट में नहीं थे तो कोर्ट ने SBI को नोटिस जारी कर आज के लिए बुलाया था। आज SBI के वकील पेश हुए और उन्होंने कहा कि आदेश को समझने में थोड़ी चूक हुई है, क्योंकि उसमें ये कहीं नहीं लिखा था कि बॉन्ड के नंबर भी बताने हैं।
हम्म
तो कोर्ट ने ये कहा कि हम एक एक चीज आपको नहीं कहेंगे कि आपको ये करना है या वो करना है।
हम्म
जब हमने एक बार आपको ये कह दिया कि आपको सारी डिटेल्स देनी है तो उसका मतलब आपके पास जो भी डिटेल है वो सब आपको चुनाव आयोग को देनी थी। हालांकि अभी जो अवमानना का मामला था, जो कंटेम्प्ट का मामला था, उस पर कोर्ट ने कुछ नहीं कहा है। एक और मौका निश्चित तौर पर SBI को मिला है और SBI ने भी आज कोर्ट में कहा कि वो सारी डिटेल्स दे देगा।
हम्म
और अब कोर्ट ने उन्हें कहा है कि इक्कीस मार्च की शाम को पांच बजे तक आप ये तमाम डाटा दीजिए और SBI चेयरमैन को ये कहा है कि आप इस बाबत एक हलफनामा भी सुप्रीम कोर्ट में दाखिल करिए।
हम्म जी बिल्कुल, शुक्रिया विक्रांत।